अब हम सिग्नल्स को ढूंढ रहे हैं। जब वो मिल जाएंगे तो हमें नजदीकी लोकेशन का पता चल जाएगा।
कलेक्टिवली 24 ऑफिसर शहीद हुए हैं।
थिएटर के बाहर लगे पोस्टर के कटआउट्स गदर टू और ओ एम जी टू को किया फेल, एटली ने कॉपी किया सीन। बॉलीवुड और टॉलीवुड की इस जंग में सबसे ज़्यादा फ़ायदा ऑडियंस को हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, Jawan के छोटे से क्लिप ने ही सालार को हिला डाला, जहां लगभग 24 घंटे में सालार के ट्रेलर पर 120 मिलियन व्यूज़ आए थे, वहीं Jawan के छोटे से क्लिप पर ही 120 मिलियन व्यूज़ आ गए। Jawan movie के छोटे से क्लिप पर व्यूज़ को देखकर ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में गदर, OMG और जेलर जैसी मूवीज़ Jawan के आगे से दुम दबाकर भागने वाली है। Jawan movie के लिए रेड चिली ने पूरी की पूरी तैयारी कर रखी है, जहां रेड चिल्ली ऑनलाइन Jawan का भी कोई पोस्ट रिवील नहीं कर रही है, वही रेड चिली ने थिएटर के बाहर Jawan के पोस्टर्स के कटआउट्स लगा दिए हैं। रेड चिली ने ऑनलाइन Jawan से रिलेटेड जो फोटो शेयर की थी ना, वो थिएटर के बाहर लगे पोस्टर्स के कटआउट से बिल्कुल हटके है। ऑनलाइन रेड चिली ने Jawan की फोटो को ब्लू शेड दिया है और वहीं दूसरी ओर थिएटर के बाहर लगे पोस्टर पर उन्होंने येलो शेड देकर पोस्टर पर Jawan के दो तीन लुक्स को एक साथ दिखाया है। बीते कुछ दिनों Shah Rukh Khan jawan movie के लिए स्पेक्स लगाए हुए नजर आ रहे थे और वो काफ़ी वायरल भी हुआ था। अब उस लुक को रेड चिली ने दुनिया के सामने ऑफिशियली थिएटर के बाहर कटआउट्स लगाकर प्रेजेंट कर दिया है। 15 अगस्त के बाद देशभक्ति की भावना लोगों के दिलों में जगी हो या ना जगी हो, लेकिन सिनेमा के दीवाने नींद से ज़रूर उठ चुके हैं। गदर 2 को सिनेमा के दीवानों ने 500 करोड़ की और OMG 2 को एक हफ्ते के अंदर अंदर 123 करोड़ की कमाई कर दी है। वहीं जेलर ने तो गदर 2 और OMG 2 दोनों के मुंह पर खींचकर तमाचा मारते हुए ना सिर्फ 13 दिनों के अंदर 560 करोड़ की कमाई कर ली है। लेकिन अब OMG 2, गदर 2, जेलर सभी को उनकी औकात दिखाने के लिए बॉलीवुड का बादशाह Jawan बनकर वापस लौट रहा है। कुछ अच्छी चीज़ों को दोबारा दोहराया जा सकता है, इस बात का प्रूफ दिया है डायरेक्टर एटली ने। डायरेक्टर एटली ने अपनी ही पुरानी मूवी से सीन को उठाकर कॉपी पेस्ट करके Jawan में डाल दिया। Jawan movie में शाहरुख खान जब अपने हाथ को ऊपर से नीचे की ओर क्लैप करते हैं ना, उस सीन को एटली ने अपनी ही मूवी मर्सल से कॉपी किया है। वेल, इस पर आपका क्या कहना है, कमेंट्स में ज़रूर बताएं।